तो हेलो मेरे भाई लोग यार, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सारे भाई बढ़िया हो गए, आगे बढ़िया रहना। तो आज की हम बात करेंगे मेरी फ्री फायर की आईडी के कलेक्शन के बारे में। मतलब यार आज की वीडियो में आपको दिखाऊंगा मेरी फ्री फायर आईडी का कलेक्शन। तो जैसा कि आप जानते हो, तुम्हारे भाई ने कभी भी ज़िंदगी में टॉप अप नहीं करा है, तो आपको मैं नो टॉप अप कलेक्शन वाली मेरी फ्री फायर की आईडी बताऊंगा। तो भाई लोग यार उस आईडी के अंदर आपको काफ़ी अच्छे अच्छे बंडल, काफ़ी अच्छी अच्छी गन की स्किन देखने को मिलेगी, वो भी यार बिना टॉपअप। मतलब यार मैंने टॉपअप नहीं करा, जब भी यार मेरे पास आपको काफ़ी मस्त मस्त गन स्किन देखने को मिल जाएगी। तो सारी गन स्किन और आपको पूरा कलेक्शन मेरी आईडी का बताने वाले हैं। तो आज की वीडियो में आपको काफ़ी ज़्यादा मजा आएगा, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहना और बिना टाइम वेस्ट करे आज की ये धमाकेदार वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मेरे भाई लोग यार आप में से काफ़ी सारे बंदे सोच रहे होंगे कि ये बंदा यार कभी ना कभी तो अपनी आईडी में टॉप अप करवाया होगा, लेकिन भाई लोग यार मैंने कभी भी अपनी ज़िंदगी में फ्री फायर के अंदर टॉप अप नहीं करवाया है। अगर आपको यकीन नहीं होता तो आप देख सकते हो, मतलब यार टॉप अप कराने के बदले में जो हमें जोसेफ कैरेक्टर मिलता है, तो मेरे पास जोसेफ कैरेक्टर ही नहीं है। और जोसेफ कैरेक्टर क्यों होगा, जब मैं टॉप अप ही नहीं कराता हूँ तो मेरे पास जोसेफ कैरेक्टर कहाँ से आएगा। और ना ही मैंने लेवल अप पास करवाया, जैसे कि आप देख रहे हो। बस भाई लोग यार मैं यार एयर ड्रॉप करवाता हूँ, मुझे हर महीने के एंड में तीस रुपये में तीन सौ डायमंड का एयर ड्रॉप आ जाता है, तो मैं यार उस एयर ड्रॉप को खुलवा लेता हूँ। और उस एयर ड्रॉप से मैंने काफ़ी सारा अच्छा अच्छा कलेक्शन यार मेरी आईडी के अंदर कर रखा है, तो सारा कलेक्शन मैं आपको बिना किसी देरी के बता देता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ मेरी फ्री फायर आईडी का no top up gun skin collection. तो सबसे पहले ये M four A one gun की स्किन आप देख लो, ये M four A one gun की स्किन मेरे पास तीन है और ये तीनों की तीनों एकदम ही फ्री में गन स्किन मिली थी। और फिर एक एक गन स्किन आप देख लो, ये एक एक ही मेरे पास आपको सात गन स्किन देखने को मिल जाएगी और ये सातों के सातों गन स्किन एकदम ही फ्री है। फिर ये एम फोर्टीन गन की स्किन आप देख लो, ये एम फोर्टीन गन की स्किन मेरे पास एक ही एम फोर्टीन गन की स्किन परमानेंट है। और फिर आप ये स्कार गन की स्किन आप देख लो, तो मेरे पास आपको कत्ते जेर स्कार गन की स्किन देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले ये हमारी गोल्डन स्ट्रिक वाली गन स्किन देख लो, मतलब यार कत्ते जेरिए वाली गन स्किन लगती है स्कार की। फिर हमारी वाटर एलिमेंटल गन स्किन आप देख सकते हो, ये भी काफ़ी ज़्यादा मस्त है। फिर आपको सस्ती स्कार गन की स्किन देखने को मिलेगी। और इसके बाद हमारी ग्रोजा गन की स्किन यार मेरे पास नहीं है। फिर हमारी फार्मस गन की स्किन निकल के आती है, तो फार्मस गन की आपको पांच गन स्किन मेरे पास देखने को मिलेगी और पांचों के पांचों काफ़ी शानदार हमारी फार्मस गन की स्किन है, जैसा कि आप देख रहे हो। फिर निकल के आती है हमारी एस्टीमेट गन स्किन, तो ये एस्टीमेट की दो गन स्किन आपको मेरे पास देखने को मिलेगी। फिर हमारी A N nine four gun की स्किन, तो ये वाली A N nine four gun की स्किन आप देख सकते हो।
तो
ये वाली A N nine four gun की स्किन वेपन रॉयल के अंदर आई थी और उस समय मेरी किस्मत इतनी अच्छी थी कि मैंने मात्र यार एक कार्ड से स्पिन करा तो मुझे यार ये वाली गन स्किन एकदम ही परमानेंट मिल चुकी थी। मतलब यार काफ़ी शानदार ये वाली ए नाइन फोर की गन स्किन है। मतलब यार क्लेस को रैंक जब हम खेलते हैं तो मैं यार ये वाली ए नाइन फोर गन की स्किन लेता हूँ। मतलब यार एक बार किसी बंदे को हेड पड़ जाता है तो बंदा यार नो की हो जाता है, इतनी अच्छी ये वाली गन स्किन है। तो ये वाली गन स्किन मुझे काफ़ी यार अच्छी लगती है। और इसी के बाद में आपको काफ़ी सस्ती ए नाइन फोर गन की स्किन देखने को मिल जाएगी, जो कि यार मुझे एकदम ही फ्री मिली थी। और फिर प्लाज्मा गन की स्किन आप देख सकते हो, तो ये प्लाज्मा गन की स्किन मुझे इलाइट पास के अंदर से मिली थी। और फिर आपको मेरे पास एस के एस की चार गन स्किन देखने को मिल जाएगी। फिर निकल के आती है हमारी एम सिक्सटी गन की स्किन, तो ये एम सिक्सटी गन की स्किन के अंदर आपको कत्ते लेजेंडरी गन स्किन देखने को मिल जाएगी। और ये वाली गन स्किन यार मुझे मात्र नो डायमंड के अंदर खुली थी। मतलब यार मैंने जब एयर ड्रॉप खुलवाया था तो मैंने नो डायमंड से कोई सा इवेंट आया था उसके अंदर स्पिन करा था, तो मुझे ये वाली एम सिक्सटी गन की स्किन नो डायमंड के अंदर ही मिल गई थी। तो ये वाली गन स्किन मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। फिर हमारी क्रोड गन की एकदम ही सस्ती गन स्किन, फिर ये यू एम पी की गन स्किन आप देख लो, फिर एम पी फाइव की गन स्किन आप देख लो। मतलब यार ये वाली एम पी फाइव की गन स्किन हमें वेपन रॉयल के अंदर देखने को मिली थी। और इसके बाद ये वाली एम पी फाइव की गन स्किन भी वेपन रॉयल के अंदर आई थी। तो ये दोनों के दोनों वेपन रॉयल वाली एम पी फाइव की गन स्किन मेरे पास परमानेंट है, जैसे कि आप देख रहे हो। और टोटल मेरे पास एम पी फाइव की पाँच गन स्किन है। फिर हमारी बी एस एस गन की स्किन, फिर हमारी एम पी फोर्टी गन की स्किन। तो ये वाली एम पी फोर्टी गन की स्किन आप देख रहे हो, ये वाली एम पी फोर्टी गन की स्किन मुझे कैसे मिली थी मैं आपको बता दूं। जैसे कि आप जानते हो अभी फ्री फायर की फोर्थ एनिवर्सरी का इवेंट कुछ समय पहले आया था, तो उसके अंदर यार हमें स्पिन करने के बदले में क्रेट्स मिलती थी। तो उस क्रेट्स के अंदर से मुझे यार ये वाली एम पी फाइव की गन स्किन एकदम ही परमानेंट मिल गई थी। फिर हमारी दो पी नाइन्टी गन की स्किन, फिर ये थॉमसन गन की स्किन हमें इलाइट पास के अंदर एकदम ही फ्री मिली थी। और फिर ये हमारी एम टेन फोर्टीन गन की स्किन आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये वाली एम टेन फोर्टीन गन की स्किन भी वेपन रॉयल के अंदर आई थी। तो वेपन रॉयल मतलब यार काफ़ी समय पहले ये वाली एम टेन फोर्टीन की गन स्किन वेपन रॉयल के अंदर देखने को मिली थी। और ये गन स्किन आपको मेरे पास परमानेंट देखने को मिल जाएगी। और उसी के साथ यार आपको चार गन स्किन और देखने को मिलेगी एम टेन फोर्टीन की। फिर हमारी स्पास गन की स्किन आपको चार देखने को मिलेगी, ए डब्ल्यू एम की एक, कारक नाइन्टी एट की एक और एम एट टू बी की भी एक। फिर हमारी डेजर्ट ईगल, जी एटीन, एम पाँच सौ, मिनी यूजी, ट्रीटमेंट और फ्री की ग्लूवॉल की स्किन। तो ये ब्लैक कलर की ग्लूवॉल की स्किन आप देख लो, मतलब यार काफ़ी काफ़ी समय पहले हमें एकदम ही फ्री में ये ब्लैक ग्लूवॉल की स्किन यार एकदम ही फ्री मिली थी। और आपको पता नहीं है तो मैं आपको बता दूं, मेरे को फ्री फायर खेलते हुए पूरे चार साल कंप्लीट हो चुके हैं। मतलब यार जब हमारा फर्स्ट इलाइट पास आया था जब से यार मैं फ्री फायर खेलता हूँ, लेकिन यार उस समय मुझे दस पंद्रह मिनट यार फ्री फायर खेलने को मिलता था।
मतलब यार दस पंद्रह मिनट के लिए मुझे मोबाइल मिलता था जिसके अंदर मैं थोड़ा बहुत ही फ्री फायर खेल सकता था, तो जिसके कारण यार मैं अपना कलेक्शन यार इतना ओपी नहीं कर पाया। लेकिन यार जैसा भी मेरा कलेक्शन है वो पूरा कलेक्शन मैं आपको बताऊंगा। और भाई लोग यार जो बेजेस कलेक्ट करने के बदले में हमें टी शर्ट मिलती है, तो भाई लोग यार मेरे पास यार सीजन सेकेंड की मतलब यार सेकेंड इलाइट पास की बेजेस कलेक्ट करने के बदले में ये वाली टी शर्ट है। तो ये टी शर्ट आप देख लो, जब हमारा सेकेंड इलाइट पास आया था तो उसके अंदर बेजेस कलेक्ट करने की बदले में ये वाली टी शर्ट मिल रही थी, तो ये वाली टी शर्ट यार मेरे पास है, तो मैंने आपको बता दिया है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जल्दी जाके इस वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि आपके एक एक लाइक से मुझे बहुत मोटिवेट मिलता है और ऐसी वीडियो बनाने की ताकत आती है। तो आप इस वीडियो को लाइक तो कर ही सकते हो और वीडियो को लाइक करना एकदम फ्री होता है। और जो बंदा चैनल पर नया है और जिस बंदे को मेरी ऐसी धमाकेदार वीडियो देखना पसंद है तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि इस चैनल पर आपको काफ़ी मस्त मस्त वीडियो देखने को मिलती रहती है। तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर देना और जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर देना। और वीडियो में आगे बढ़ते हैं और अब मैं आपको बता देता हूँ मेरी फ्री फायर आईडी के no top up bundle collection. तो ये आप देख सकते हो, मतलब यार आपको काफ़ी शानदार शानदार बंडल मेरी आईडी के अंदर देखने को मिल जाएगी। मतलब यार जो बंदे टॉप अप करते हैं उनके पास आपको ये बंडल देखने को नहीं मिलेंगे, जो कि यार मेरे पास आपको बंडल देखने को मिल रहे हैं। तो ये सारे बंडल मैं आपको एक एक करके बिना के बता रहा हूँ और आपको नीचे कमेंट्स में लिख के बताना है कि आपको कौन सा सबसे अच्छा बंडल लगा है। तो ये सारे बंडल यार आप देख सकते हो, कत्ते जेर जेर आपको ये बंडल देखने को मिलेंगे। और हाँ मेरे भाई लोग यार अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं करा है तो क्या कर रहे हो, जल्दी जाके वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि एक वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है और आपको वीडियो को लाइक करने में दो सेकेंड नहीं लगेगी। तो जल्दी जाके वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को लाइक करना एकदम फ्री होता है। और वैल्यू यार इधर आप देख सकते हो, मतलब यार इतने सारे बंडल मैंने आपको बता दिए हैं और ये सारे बंडल देखकर आपको कौन सा बंडल सबसे ज़्यादा अच्छा लगा है वो बंडल यार मुझे नीचे कमेंट्स में लिख के बता देना। और अभी बंडल ख़त्म नहीं हुए, अभी बंडल बाकी है। तो इधर बंडल्स में चलते हैं, तो इधर आप बंडल देख सकते हो। मतलब यार ये वाले इलाइट पास यार मैंने लिया था एयर ड्रॉप से और ये वाला बंडल यार मैंने अभी तक ओपन ही नहीं करा है, क्योंकि ये बंडल यार मुझे ओपन करना ही नहीं है, तो ये बंडल मैंने ओपन ही नहीं करे हैं। तो ये बंडल भी आप देख सकते हो, मतलब यार काफ़ी मस्त मस्त बंडल है जो कि यार मैंने अभी तक ओपन नहीं करे हैं। और इसके बाद यार आपको नीचे में चल के दिखा देता हूँ, तो इधर भी आप देख सकते हो, इधर भी आपको काफ़ी शानदार बंडल देखने को मिलेंगे। और ये जो वाला आप वुल्फ वाला बंडल देख रहे हो, ये वुल्फ वाला बंडल मुझे मात्र दस डायमंड के अंदर मिला था।
मतलब यार एक इवेंट आया था जिसके अंदर आपको तीन बार ऐसा ही बंडल लाने को मिलता है, तो उसके अंदर मैंने दस डायमंड से स्पिन करा था। तो भाई लोग यार मुझे तीनों के तीनों ये से ही बंडल निकल के आ गए थे। तो मुझे ये वाला बंडल यार एकदम ही फ्री मिल चुका था। फ्री तो नहीं, दस डायमंड खर्च हुए थे, लेकिन वो दस डायमंड भी मैंने एयर ड्रॉप से लिए थे। और जैसे कि आप जानते हो मेरे आईडी के अंदर आपको डीजे अलग कोरोनो और भी काफ़ी मस्त मस्त कैरेक्टर देखने को मिल जाएंगे। तो ये सारे कैरेक्टर भी मैंने एयर ड्रॉप से लिए हैं। और अगर आप भी आपकी free Fire ID के अंदर एयर ड्रॉप लाना चाहते हो तो मैंने यार उसके लिए अलग से वीडियो बना के रख रखी है। तो इस वीडियो के एंड में आपको वो वाली वीडियो देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ से यार उस वीडियो को जाके आप वॉच कर लेना। उसके अंदर मैंने आपको बताया कि आप भी आपकी Free Fire ID के अंदर कैसे एयर ड्रॉप ला सकते हो। तो यहाँ से उस वीडियो को जाके आप वॉच कर लेना, जिससे आपको पता चल जाएगा कि आपकी Free Fire ID के अंदर आप कैसे एयर ड्रॉप ला सकते हो। तो बस मेरे भाई लोग यार आज की वीडियो में इतना ही था। उम्मीद करता आपको ये वाली वीडियो देखकर काफ़ी ज़्यादा मजे आए होंगे। अगर आपको ये वाली वीडियो देखकर काफ़ी ज़्यादा मजे आए तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करने के बाद बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे सेट जरूर से कर देना, जिससे मेरी ऐसी धमाकेदार वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएगी, जो कि सबसे बेहतरीन बात है। तो बस यार आज की वीडियो में इतने ही था। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ। जब तक के लिए tata bye bye and thank you for watching video.